SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती, ओम जय श्री महाकाल, बोलो श्री बांके बिहारी की जय, बोल वृंदावन बिहारी लाल की जय। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 9 अक्टूबर 2022 का दिन है, रात के 11 बज रहे हैं। थोड़ा रे लेट हो गया because videos upload नहीं हो रहे थे, पता नहीं क्या परेशानी आ रही थी। फिर भी GOLD और SILVER का वीकली एनालिसिस अपलोड कर दिया है, डाल दिया है, पेन पेपर के साथ उसे देख लीजिए। लिंक भी मैं आई बटन में दे दे रहा हूं। इस वीडियो में आगे चलने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आइए हमारे परिवार का हिस्सा बनिए, हमें आप टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करिए और हमारा टेलीग्राम चैनल है SureShot Formula फैमिली। जी हाँ, SureShot Formula फैमिली, मेरा और आपका परिवार। इस कोड को स्कैन करके क्यूआर कोड को आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे जो नाम दिया है उससे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उससे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री है और यहां आपको daily regular updates, important news event updates, chart and trend updates और डेटा रिलेटेड अपडेट्स भी मिलते रहते हैं। और अब बारी है मेन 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 वीडियो की। सोमवार को सोने चांदी, यानी सोमवार मतलब कल, कल मतलब 10 अक्टूबर को सोने चांदी में क्या होगा, फेड का नेक्स्ट रेट हाइक क्या होगा, इन्फ्लेशन अभी भी कंट्रोल में नहीं आ रहा है, यूएसडी आईएनआर गिरता ही जा रहा है और ग्लोबल डेटा किस तरह से इंपैक्ट डालेगा, सब कुछ बात करेंगे इस छोटे से नन्हे से वीडियो में। टू द पॉइंट वीडियो रहेगा, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, 5-7 मिनट में सब निपटाने की कोशिश करूंगा। चलते हैं सीधे हम और बात करते हैं एक एक करके। सोने पे बात करते हैं, GOLD. अरे भाई इसका पेन कहां चला गया मेरा, Pen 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 pen, एक मिनट रहिए जरा, मैं इसका पेन मेरा गुम गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं GOLD से। GOLD के अंदर सबसे पहले तो हम एक न्यूट्रल जोन बना लेते हैं मंडे के लिए। क्या बना लेते हैं जिसके ऊपर अगर हमें GOLD मिलेगा तो हम ये मानेंगे कि GOLD के अंदर तेजी रहेगी, उसके नीचे जाएगा तो GOLD में हम एक कमजोरी मान सकते हैं। देखिए, अगर मैं एक सबसे पहला जोन बनाना चाहूं तो वो बन जाएगा इक्यावन हजार छह सौ। इसको आप मान लीजिए न्यूट्रल जोन या मिडिल जोन। इसके ऊपर जो रेजिस्टेंस होंगे, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होगा बावन हजार एक सौ पचास, बावन दो सौ पचास और बावन छह सौ। सपोर्ट आएगा इक्यावन हजार चार सौ से तीन सौ, इक्यावन हजार पचास और पचास हजार नौ सौ। मुझे लगता नहीं है इतनी ज़रूरत पड़ेगी अभी, तो इसको न्यूट्रल जोन मान लीजिए या एक सपोर्ट भी कंसीडर कर सकते हैं। तो अगर इसके ऊपर ये रेजिस्टेंस है और इसके नीचे जाता है तो ये कुछ सपोर्ट है। मार्केट जो बंद हुई है वो बंद हुई है इक्यावन हजार नौ सौ साठ। कॉमेक्स में मार्केट पाँच सात डॉलर नीचे बंद हुई है, तो रुपए के हिसाब से देखना पड़ेगा कि मार्केट कैसे खुलती है। मैं अगर बात करूं स्पॉट की तो स्पॉट GOLD बंद हुआ है सोलह सौ पचानवे पे, ठीक है। और इंडियन मार्केट के टाइम पे मैं आपको बताता हूं कि स्पॉट GOLD की क्लोजिंग क्या थी। जब हमारी मार्केट बंद हुई थी तो स्पॉट GOLD की क्लोजिंग क्या थी, तो ये है कैंडल हमारी, एक मिनट रुकिए मैं एग्जैक्ट आपको बताता हूँ। लगभग सत्रह सौ के आसपास बंद हुई थी और सोलह सौ पचानवे बंद हुई है, तो पाँच डॉलर नीचे बंद हुआ है कॉमेक्स। अब ये देखना होगा कि मंडे को क्या होता है। ये तो है आपका GOLD की कहानी, मैंने आपको बता दी। ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस आप नोट कर लीजिए अगर कर सकते हैं तो। अ, पिछला जो मंडे था, लास्ट जो मंडे था, वो GOLD और SILVER बम्पर तेजी आई थी, आप सबको पता होगा। लगभग SILVER GOLD के अंदर, SILVER के अंदर चार हजार पॉइंट की तेजी थी, वहीं GOLD में भी लगभग हजार पॉइंट की तेजी हुई थी। अब ये मंडे जो है कैसा रहेगा, लास्ट मंडे की तरह ही तेजी कंटिन्यू होगी या जो गिरावट हमें फ्राइडे को होते हुए दिखाई दी है कॉमेक्स के अंदर वो गिरावट कंटिन्यू होगी। <coughs> रुपया किस तरह से बिहेव करेगा, रुपए को बहुत क्लोजली मॉनिटर करना पड़ेगा, because जो एक एक्सपेक्टेशन थी कि चौरासी तक जाएगा तो तिरासी तक तो आ गया रुपया। अब आ, कल कुछ हमें इंटरफेरेंस देखने के लिए मिलता है, इंटरवेंशन देखने के लिए मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से या नहीं, तो फिर उस पर डिपेंड करेगा। अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि इसमें कहानी क्या बन रही है SILVER में। SILVER देखिए, SILVER के अंदर भी एक न्यूट्रल जोन सबसे पहले ढूंढने की कोशिश करते हैं कि भाई SILVER कह क्या रहा है, करना क्या चाह रहा है।
तो SILVER में एक न्यूट्रल जोन मेरे हिसाब से साठ हजार, ये सपोर्ट भी है और न्यूट्रल जोन भी है। साठ हजार एक सौ के ऊपर जब तक है कुछ उम्मीदें बनी हुई हैं। इसके नीचे निकल जाता है तो उनसठ हजार सात सौ, उनसठ हजार तीन सौ और अट्ठावन हजार सात सौ, और इसके ऊपर सस्टेन करता है तो अभी तो साठ हजार सात सौ के आसपास चल ही रहा है। तो ऊपर में जो रेजिस्टेंस है, पहला रेजिस्टेंस ही इकसठ हजार सात सौ के पास है। उसके ऊपर जो रेजिस्टेंस है वो है बासठ हजार, बासठ हजार तीन सौ के आसपास, और फाइनल रेजिस्टेंस है बासठ हजार नौ सौ के आसपास। ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं मंडे के लिए। अभी जो मार्केट चल रही है वो चल रही है साठ हजार सात सौ पिचासी पे, ये है क्लोजिंग। तो आप इसको फर्स्ट सपोर्ट कंसीडर कर लो यार, ठीक है। इसको आप फर्स्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस यही मानना, क्योंकि उस दिन भी अगर आप गौर करोगे ना, मार्केट गिरने के बाद बार बार कहां तक जा रही थी, मैं आपको वो दिखाना, क्योंकि जब मार्केट जिस समय पे ये डेटा आया था ना एडीपी का, एडीपी का कौन सा डेटा था, हाँ वो मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन कोई बहुत इंपॉर्टेंट डेटा था, पेरोल का डेटा था शायद। तो वो डेटा के आने के बाद ही तो ये गिरे हैं, नहीं तो उस समय तक तो इकसठ हजार सात सौ आठ सौ सस्टेन कर ही रहा था SILVER, और GOLD भी लगभग बावन हजार। तो GOLD ने तो मैक्सिमम टाइम बावन हजार के आसपास ही ट्रेड और सस्टेन किया है। बस खाली दोपहर में एक बावन हजार एक सौ बीस का हाई बनाया था, fifty two thousand one twenty का, और फिर वहां से वो कंसोलिडेशन में रहा, नीचे गया नौ सौ से और बावन हजार के बीच में उसने कंसोलिडेट किया, और जैसे ही वो डेटा आया तो हमें एक डिप देखने के लिए मिला। मंडे को बहुत क्रूशियल दिन रहेगा, तो थोड़ा सा ध्यान देना। अगर सपोर्ट जो होल्ड होते हैं मंडे को, जो चार्ट स्ट्रक्चर बनेगा, सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरफ का इंक्लिनेशन है पता लगेगा हमें। तो थोड़ा सा ध्यान में रख के सुबह सुबह कोई बहुत जल्दबाजी में ट्रेड नहीं करेंगे, वेट एंड वॉच की रणनीति रखेंगे और फिर जहां पर सही मिलेगा वहां करेंगे। और हाँ, मैंने पिछले दो वीडियो में ये बात कही है, इसमें भी बोल देता हूं कि भाई हम कॉमिक्स की एनालिसिस शुरू कर रहे हैं और रेगुलर एनालिसिस शुरू कर रहे हैं। इवन कॉमिक्स के लिए एक अलग चैनल भी बनाऊंगा मैं, अगर जरूरत पड़ेगी तो, SureShot Formula फैमिली में। और कॉमिक्स में हम कुछ दिन प्रैक्टिस करेंगे और देखेंगे कि क्या हम डेली का डेली आठ से दस डॉलर निकाल रहे हैं या नहीं। तो ये थोड़ा सा स्टडी हम करने की कोशिश करेंगे। और आप लोग भी अगर कॉमेक्स में जुड़ना चाहते हो और कॉमेक्स का पार्ट बनना चाहते हो तो हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन जरूर कर लेना श्योर शॉट, क्योंकि अपडेट्स जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है ना वो यहीं टेलीग्राम पे मैं आपको देता हूं। तो आप कॉमिक्स का पार्ट अगर बनना चाहते हो, कॉमिक्स के अपडेट्स चाहते हो, तो यहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर लेना, ताकि कोई भी चीज जो है ना वो आपसे मिस ना हो यार। और फ्री चैनल है, मैं फिर से कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, फ्री चैनल है, कोई चार्जेस नहीं है। जब भी चार, चार साल पांच साल जब जब से ये शुरू किया है फ्री है, इसमें कभी कोई चार्जेस ना लगे हैं ना लगेंगे आपके लिए। ठीक है, चलो ज्वाइन करो, एंजॉय करो, आज्ञा आदेश और आशीर्वाद दो, अपना प्यार इसी तरह से बनाए रखो क्योंकि उसी से ऊर्जा मिलती है। और लोगों के साथ हमारे कंटेंट को शेयर किया करो, उनको आप लोग इनवाइट किया करो कि वो भी इंफॉर्मेशन ले सकें, हमसे जुड़ सकें, मार्केट को समझ सकें। और ये वीकेंड एनालिसिस जो आती हैं, आपको पता है रामबाण एनालिसिस होती हैं, टू द पॉइंट एनालिसिस होती हैं, आपको फायदा देने के लिए, या तो बचाने के लिए या बढ़ाने के लिए, गंवाने नहीं देना है। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।